Hello dear students, welcome again to The Meritorious YouTube channel. Chapter 3 chemistry के PYQs लेकर आ चुके हैं हम। एक बहुत ही खुशी की बात है कि जल्दी तैयार हो गए हैं ये, इस वजह से जो है वीडियो आपके पास जल्दी आ चुकी है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोगों को मालूम है क्या है हमारा डेली रूटीन। आप लोगों को पता है कि हमने जो है कोर्स लॉन्च किया है, अ, फिजिक्स का, जिसमें फुल प्रिपरेशन फिजिक्स की आपको एग्जामिनेशन तक कराई जाएगी, जिसमें हमारा टारगेट रहेगा कि हम साढ़े तीन से चार महीने में फिजिक्स का पूरा जो है कंप्लीट करें सिलेबस। और इसमें वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, इंपॉर्टेंट टेस्ट, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, I am Ps होंगे, टेस्ट होंगे। उसके अलावा जो है PYQs के सॉल्यूशंस भी हम देंगे। पिछले पाँच साल के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे और उसके अंदर आइडियल आंसर बताएंगे कि किस तरह से आंसर्स लिखना चाहिए, और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों की होने वाली है इसके अंदर, सिर्फ 599 में, जब तक ये ऑफर है 599 का। और उसमें भी आप लोगों को मालूम है पहले 50 स्टूडेंट्स के लिए 50% डिस्काउंट का कोड है, टॉप 50 आप वहां पर जाकर लगाएंगे, वहां पर टॉप 50 का आपको स्टिकर मिल जाएगा, वहां अगर आप जाकर लगाएंगे तो आपको 50% डिस्काउंट इस प्राइस यानी 599 वाले प्राइस पर 50% डिस्काउंट मिल जाएगा, जो भी वहां पर फाइनल प्राइस वो बता रहा है। अभी कुछ दिनों तक तो 599 है। अच्छा, ये कोर्स जो है हम शुरू कब करेंगे? अगर बाद में आप वीडियो देख रहे हैं तो हम दो, अ, जो है, अ, 21 अगस्त से हम इस कोर्स की शुरुआत करेंगे। उससे पहले अगर आप देख रहे हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही अच्छा मौका आप लोगों के लिए है, क्योंकि मेरा पहला कोर्स लॉन्च है, इस वजह से हमने प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा कम रखी है और ज़्यादा प्रॉब्लम बच्चों को फिजिक्स में आती है, तो इस वजह से भी हमने सिर्फ सेपरेट फिजिक्स के लिए ये बैच शुरू की है, वरना पूरे, पूरा कोर्स बच्चे को ज्वाइन करना पड़ता है, बायो नहीं पढ़ना है, केमिस्ट्री नहीं पढ़ना है, उसके बावजूद भी सारी चीज़ें जो है मतलब ज्वाइन करनी पड़ती है बच्चे को। तो ये बहुत ही इफेक्टिव प्राइस है बच्चों, बहुत ही अच्छा मौका है आप लोगों के लिए। बहुत से बच्चों ने ज्वाइन किया हुआ है। 50 स्टूडेंट्स के अंदर अगर आप आते हैं तो 50% डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। बिना किसी देरी के अब हम शुरू करते हैं हमारा, अ, जो पीडीएफ है, जो हमारे PYQs है, उसको यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। तो chemical kinetics 2023 तक के जो है ऑब्जेक्टिव्स प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चंस हैं, हिंदी मीडियम में भी आप लोगों को पता है। तो यहाँ पर जो है इस तरह के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। अच्छा, ऑब्जेक्टिव में भी रिपीटेशन होता है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पर जैसे 2023 में क्वेश्चन आया है unit of, uh, rate constant for zero order reaction, ठीक है, जैसे कि 2021 में से ये आया हुआ है। और आर्हेनियस इक्वेशन वाला जो क्वेश्चन है, मतलब ऑब्जेक्टिव है, बार बार रिपीट होता है वो, जैसे यहाँ पर आर्हेनियस इक्वेशन आया हुआ है। जैसे हमने इसके पहले वाले चैप्टर यानी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर देखा था, कोलरॉश लॉ बहुत बार बार आ रहा था, बार बार कोलरॉश लॉ जो है हर साल हर एक साल छोड़कर कोलरॉश लॉ दे रहे थे। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में आरहेनियस इक्वेशन बहुत देखने के लिए मिलेगा आपको। ये 2022 में आया हुआ है, एक आरहेनियस इक्वेशन 2019 में आया हुआ है, 2018 में आरहेनियस इक्वेशन उन्होंने पूछा है। उसके पहले जो है 2013 में, 12 में, है ना, उसके पहले 2000 मतलब उसके बाद 2015 में और 2000 यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 के अंदर। तो आरहेनियस इक्वेशन जो है वो तो रट के चले जाइए, होपफुली इस बार भी आपको ऑब्जेक्टिव में आरहेनियस इक्वेशन का क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाए। इसमें भी हम देखते हैं केमिस्ट्री में, मैं देखता हूं कि फिजिकल केमिस्ट्री में ज़्यादा रिपीटेशन आपको देखने के लिए मिलता है, तो कुछ यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन, कुछ मतलब बार बार आए हुए क्वेश्चन वही आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं। जैसे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन और मॉलिक्यूलरिटी में difference, rate of reaction rate constant में डिफरेंस, ये सब चीज़ें आपको रिपीटेशन रिपीटेड मैनर में हर साल देखने के लिए मिलेगी। वो सारी बातें मैं नहीं बताऊंगा आपको। 2021 पे डायरेक्ट चलते हैं अपन, और 2021 में किस तरह का क्वेश्चन आया था वो देखो आप, ये देखो रेट ऑफ रिएक्शन और रेट कांस्टेंट पर रिएक्शन आ गया है, क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। उसके बाद जो है हाफ लाइफ पीरियड का एक न्यूमेरिकल इन्होंने आया दिया हुआ है, नाइन्टी परसेंट कंप्लीशन में कितना टाइम लगेगा, न्यूमेरिकल है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो फिजिकल केमिस्ट्री होता है, फिजिकल केमिस्ट्री में से न्यूमेरिकल्स वो जो है वो किसी ना किसी तीन में से कोई एक चैप्टर आपका रहेगा जिसमें से न्यूमेरिकल आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस भी साथ साथ करते जाइए, न्यूमेरिकल बहुत आसान होते हैं। कोई बच्चा अगर कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहा है जेई और नीट की, तो उसे तो पता है कि न्यूमेरिकल कितने सिंपल होते हैं। बट जो बच्चे बोर्ड्स की तैयारी करते हैं थ्योरी पर ध्यान देते हैं, डेरिवेशंस पर देते हैं, बड़े क्वेश्चंस पर देते हैं, न्यूमेरिकल और छोटे कंसेप्ट पर ध्यान नहीं देते हैं। सारी बातें हमें देखकर चलना पड़ेगी। 2022 में अगर हम देखें तो 2022 में यहाँ पर इन्होंने जीरो ऑर्डर रिएक्शन पूछा है एग्जाम्पल सहित, यानी उन्होंने सिर्फ डेफिनेशन पूछ ली है तीन मार्क्स में। उसके और में भी तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, स्यूडो ऑर्डर रिएक्शन के बारे में पूछा है। 2023 यानी पिछले साल का, यानी कि इसी साल का जो पेपर है उसमें आप लोगों को मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में टू डिफरेंसेस बिटवीन आए थे, ठीक है। उसके अलावा जो है उसके और में रेट ऑफ रिएक्शन और रेट कांस्टेंट पर डिफरेंस बिटवीन, बिल्कुल सिंपल सा पेपर बना था, सिंपल से क्वेश्चन आए थे। केमिस्ट्री का पेपर तो मतलब ज़्यादातर केसेस में सिंपल ही बनता है, रिपीटेड क्वेश्चन ही आते हैं। अब ये देखो यहाँ पर इन्होंने पूछ लिया है unit of rate constant for first order and second order reaction, मतलब इतनी दो चीज़ें लिखने के इन्होंने तीन मार्क्स का क्वेश्चन दिया है, ये सिंपल था बिल्कुल। उसके अलावा उसके नीचे उन्होंने डेफिनेशन पूछी जिसमें से एक, एक नया क्वेश्चन है रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, ये पहले कभी नहीं पूछा गया है। उसके बाद ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ये तो कई बार पूछ लिया गया है। तो इन सिंपल वर्ड्स आप पिछले पाँच साल के भी पेपर करके जाएंगे, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर आपके पास ज़्यादा वक्त है तो आप पिछले दस साल के पेपर तो करके जाएँ।
लेकिन अगर आपके पास वक्त कम है तो आप पाँच साल के पेपर पर निर्भर निर्भर होकर भी जाएंगे तो भी आपको लगभग लगभग पचास से पचपन या साठ परसेंट तक आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रिपीटेड देखने के लिए मिलेंगे और एक अंदाज तो हो ही जाएगा, एक कॉन्फिडेंस तो आ ही जाएगा, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस तो आ ही जाएगा। उसके बाद बावजूद भी, उसके अलावा भी बच्चा पढ़ता है, पाँच साल या दस साल पर निर्भर नहीं रहता, उसके अलावा भी चीज़ों को पढ़ता है तो बहुत अच्छे मार्क्स आने के उसके चांसेस हो जाते हैं। लेकिन पाँच सालों में से तो मैं, मुझे पता है, मैंने आपको पहले भी बताया, पूरा एनालिटिक्स है मेरा, पूरा एनालिसिस करा किया हुआ है हर साल का कि पाँच सालों में से वो क्वेश्चंस मतलब लगभग लगभग साठ परसेंट के आसपास रिपीट करके देते हैं। उसके अलावा थोड़ा बहुत बच्चे का पढ़ा हुआ होता है, उसमें से बच्चा कर लेता है, और अगर बहुत ही अच्छे से पढ़ा हुआ है तो बहुत अच्छे मार्क्स बच्चे को जो है आ सकते हैं। तो ये जो है पीडीएफ है, इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी आपको मालूम है, हमारा Android App है, Telegram Channel है और यूट्यूब चैनल तो है ही जिस पर आप ये वीडियो देख रहे होंगे। तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह की PYQs की स्ट्रेटेजिक वीडियोस और उसके अलावा आईएमपी क्वेश्चंस की वीडियोस अगर आपको टाइम टू टाइम चाहिए तो हमारे इस चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगी। और इसका जो पीडीएफ है आपको जो अपनी Android App है उसके फ्री मटेरियल में जाके मिल जाएगा और Telegram Channel पर भी हम शेयर कर देंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। कोई भी डाउट हो बच्चों तो पूछ लीजिए। हम कल यानी संडे के दिन एक बार और या तो ऐप पर या फिर हमारे टेली अपना, अपना जो Android App है या फिर अपना जो है यूट्यूब चैनल है उस पर लाइव आ जाएंगे। आप लोगों के जो भी कोर्स से रिलेटेड या कोई भी इन इन जनरल कोई भी डाउट हो या किसी भी तरह की जो है प्रॉब्लम हो एकेडमिक्स से रिलेटेड या प्रिपरेशन ऑफ एमपी बोर्ड से रिलेटेड या कुछ भी आपको कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं साथ में तो कैसे मैनेज करें, जो भी आपके डाउट्स होंगे क्वेश्चंस लेके कल ज़रूर बैठे, मैं आप लोगों को उसका टाइम जो है अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पर ही कि कब हम लाइव आने वाले हैं। तो अगर कोर्स भी ज्वाइन नहीं किया है, अगर आपको ज़रूरत है, अगर आपकी फिजिक्स की बिल्कुल भी तैयारी नहीं है तो उसके लिए बहुत अच्छा मौका है आप लोगों के लिए कि आप अब से फिजिक्स की तैयारी ज़ीरो से शुरू कर सकते हैं। आपको पिछला अगर इलेवेंथ का नॉलेज नहीं है, इलेवेंथ के बेसिक्स क्लियर नहीं है तो भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपकी क्लियर होती चली जाएगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching for this video.